जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम hepamerz tablet के बारे में सीखने वाले हैं। यह hepamerz tablet आपको विन फार्मा कंपनी बनाती है और यह hepamerz के नाम से बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। इसकी मूल कॉम्पोजिशन आपका L ornithine, L aspartate और Pancreatin होता है। तो ये तीनों इसकी मूल कॉम्पोजिशन है, बट इसको इसके ब्रांड नेम से hepamerz के नाम से ही रिमेंबर रखा जाता है। hepamerz tablet के अलावा यह आपको हेपजेम टैबलेट और hepalair tablet के नाम से मिल जाती है। तो ये तीनों इसके पॉपुलर ब्रांड्स है, बट जो hepamerz tablet है वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। अब वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि, कि यह जो hepamerz tablet है इसका किस किस कंडीशंस में इस्तेमाल में लिया जाता है। तो इसका सबसे पहला प्रयोग, यदि कोई व्यक्ति जिसको इंडिकेशंस की समस्या हो रही है बार बार, मतलब अपच की शिकायत हो रही है, तो उसको ठीक करने के लिए जो डॉक्टर है यह hepamerz tablet रिकमेंड करते हैं। यह जो hepamerz tablet है यह सबसे ज़्यादा अगर व्यक्ति को digestive system से रिलेटेड किसी प्रकार की समस्या हो रही है, चाहे वो ब्लोटिंग हो रहा हो, खाने सही ढंग से पच नहीं पा रहे हो और पेट फूला फूला हमेशा लग रहा हो, ना कुछ खाने के बाद भी व्यक्ति को गैस्ट्रिक हो रहा हो, तो इन सारे कंडीशंस को ठीक करने के लिए जो डॉक्टर है वह hepamerz tablet आपको रिकमेंड करते हैं। यह जो hepamerz tablet है यह आपको सिर्फ और सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे लेना चाहिए। वैसे अगर डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन है तो आप इसको प्रयोग में लें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। अब हम जानते हैं कि यह जो hepamerz tablet है इसके क्या कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। वैसे इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखे जाते हैं, बट फिर भी अगर आपको साइड इफ़ेक्ट देखा जाता है तो आपको नोजिया वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, साथ साथ स्टमक में पेन हो सकता है और इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में दस्त और कॉन्स्टिपेशन जैसी समस्या भी देखी जाती है। ये साइड इफ़ेक्ट्स अगर कॉमन स्टेज तक है तब तो कोई बात नहीं, अगर ये साइड इफ़ेक्ट्स आपको सीवियर स्टेज में जा रहा है तो आप इस दवा का प्रयोग लेना बंद करें और एक बार आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। और अब हम जानते हैं दोस्तों कि यह जो hepamerz tablet है यह टेबलेट को प्रयोग में कैसे लेना है और किस डोज में लिया जाता है। तो यदि कोई व्यक्ति जिसको इस digestive system से रिलेटेड किसी प्रकार का इशू हुआ है, चाहे वह आईबीएस हुआ है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम जिसे हम बोलते हैं, तो उस टाइप के पेशेंट्स में एक टेबलेट खाना खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। और कुछ केसेज में जो डॉक्टर है वह आपको सुबह शाम भी लेने की सलाह दे सकते हैं, तो वह आपकी कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करता है। और अगर हम बात करते हैं कि कितने लंबे समय तक यह hepamerz tablet लेना है, तो इसको ज़्यादातर आपको वन वीक्स या टू वीक्स तक डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। तो इतने दिनों में जो आपकी समस्या होती है उसमें काफ़ी सुधार देखा जाता है और बहुत ही जल्द पेशेंट रिकवर हो पाता है। तो I hope दोस्तों मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दिया हो इससे hepamerz tablet के बारे में। तो मिलता हूँ अब आपसे अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।